हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं Financial Accounting और Financial Accounting के अंदर हम बेसिक लेवल कर रहे हैं, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हम जर्नल एंट्री सीखेंगे, बट जर्नल एंट्री करने से पहले मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले हमें सीखना है व्हाट इज़ अकाउंटेंसी या व्हाट इज़ accounting, अकाउंटेंसी, ठीक है। उसके बाद मैंने बोला था हम गोल्डन रूल्स करेंगे, सो हमने गोल्डन रूल्स भी कर लिए हैं, ठीक है। फिर हमने गोल्डन रूल समझ गए ना, पर्सनल रूल, नॉमिनल और रियल, वो मैंने आपको करवा दिया है। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। और इसके बाद में क्या आता है, जर्नल। सो आज के लेक्चर के अंदर हम यहाँ करेंगे, ये कर चुके हैं हम, ये कर चुके हैं, हम करने वाले journal entries, ओके, आज के लेक्चर के अंदर। उसके बाद हम सीखेंगे लेजर, फिर सीखेंगे हम ट्रायल बैलेंस और फिर सीखेंगे हम फाइनल अकाउंट। और फाइनल अकाउंट सीखने के बाद हमारा जो, आ, बेस है Financial Accounting का वो अच्छा हो जाएगा। फिर आप Financial Accounting के जो अदर चैप्टर्स है, जैसे branch account, departmental account, insurance, partnership, company, जो भी आपके फाइनल अकाउंट के आपके सिलेबस के अंदर है, उन सबको आप अच्छे से सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, ओके। बट आपको अगर ये नहीं आता है तो मैंने एक लेक्चर के अंदर बताया था, फिर आपको बड़ी प्रॉब्लम आएगी। तो जर्नल, सो हम करने हैं journal entries. जो भी एक बिजनेस के अंदर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होता है उसकी जर्नल एंट्री करनी होती है, ठीक है। अब जर्नल एंट्री, अ, करने के लिए हमको गोल्डन रूल्स अच्छे से याद होने चाहिए और accounting क्या है वो हमें पता होना चाहिए। तो Financial Accounting इस वर्ड के अंदर ही आपकी, अ, journal entries समाई हुई है। वो कैसे? जो आपका सब्जेक्ट है ना Financial Accounting, ठीक है, तो इसमें जो फाइनेंशियल वर्ड है ना वो पैसों से रिलेटेड है, यानी कि जो भी आपके बिजनेस में मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस होते हैं। मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस कौन से होते हैं? जिसे मनी में मेजर किया जा सकता है। तो जितने भी मॉनेटरी ट्रांजैक्शन होते हैं ना उसकी accounting करना। और accounting के अंदर सबसे फर्स्ट जो होता है वो बुक कीपिंग होता है, और बुक कीपिंग के अंदर हम journal entries करते हैं, ठीक है, ओके। तो ये बेस है पूरा का पूरा। सो, आ, आ, हम करेंगे अभी जर्नल एंट्री, बट ये Financial Accounting का मतलब मैंने यही बताया आपको कि इसके अंदर जितने भी मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस होते हैं बिजनेस के, उनकी accounting की जाती है। और accounting में सबसे पहले बुक कीपिंग आता है। बुक कीपिंग में जो भी ट्रांजैक्शन होते हैं उनको रिकॉर्ड किया जाता है, और रिकॉर्ड के, रिकॉर्ड करने के लिए हम करते हैं journal entries. जैसे आपने टैली देखा होगा ना, टैली करते हैं बहुत सारे लोग, तो टैली के अंदर यही होता है। टैली के अंदर क्या होता है, गोल्डन रूल्स उस सॉफ्टवेयर के अंदर ऑलरेडी पहले से ही फील्ड ही होते हैं।
और बस हमको वहाँ पर क्या करनी होती है, journal entries करनी होती है, है ना। और जर्नल एंट्री जैसे ही हम टैली के अंदर करते हैं, एंटर करते हैं कीबोर्ड के थ्रू, माउस के थ्रू उसमें एंट्री करते हैं, जर्नल एंट्री यानी कि एंट्री करते हैं उसके अंदर हर ट्रांजैक्शन की, परचेज की, सेल की, फिक्स एसेट्स बाय करने की, पेमेंट्स की, रिसिप्ट्स की। तो जब हम एंट्री करते हैं तो उसके बाद फिर वो जो टैली नाम का सॉफ्टवेयर है वो क्या कर देता है, आगे ledger, trial balance and final account automatic बना देता है। लेकिन यहाँ पर हमको ऑटोमेटिक नहीं होगा, यहाँ जर्नल एंट्री भी हमें करनी है, गोल्डन रूल्स भी हमें लगाने हैं, लेजर भी हमें करना है, ट्रायल बैलेंस भी हमें करना है और फाइनल अकाउंट भी हमें बनाने हैं। बस हमें सबसे पहले मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस को पहचानना है, ऐसे ट्रांजैक्शन जिनको मनी में मेजर किया जा सकता हो और वो बिजनेस के ट्रांजैक्शन हो, ठीक। जैसे कि मैं एक ट्रांजैक्शन आपको यहाँ बताता हूँ, जैसे business started with cash rupees one lakh, और सबसे फर्स्ट एंट्री यही की जाती है, आपको पता भी होगा। तो एक ये बिजनेस ट्रांजैक्शन है, business started with cash rupees one lakh. हाँ, कोई भी बिजनेस की स्टार्टिंग जो होती है वो इन्वेस्टमेंट से होती है, यानी कि जो ऑनर होता है वो बिजनेस के अंदर पैसा लगाता है, है ना। तो वही है कि ऑनर जो है वो बिजनेस में पैसा लगा रहा है। और accounting पर्पज से हाँ, जो इसका एंटिटी कॉन्सेप्ट है, है ना, वो हमें बताता है कि बिजनेसमैन अलग है और बिजनेस अलग है, both are separate. First lecture के अंदर मैंने बताया भी था जब गोल्डन रूल बताए थे। तो बिजनेस अलग है, बिजनेसमैन अलग है, और बिजनेसमैन अभी बिजनेस में पैसा लगा रहा है, कैपिटल लगा रहा है। तो अगर इसको हम समझे थोड़ा सा तो ये कुछ इस तरीके से है, जैसे ये बिजनेसमैन है, ये इसका बिजनेस है। हाँ, ये दोनों और पर्पज से सेम हो सकते हैं, लेकिन accounting पर्पज से अलग है। और किसी भी पर्पज से आप कह सकते हो कि इसी का ये बिजनेस है, बट accounting पर्पज से accounting करनी है तो ये मानना पड़ेगा कि बोथ आर सेपरेट. अब ये इसके अंदर पैसा लगा रहा है, बिजनेस स्टार्ट करने के लिए कितना पैसा डाल रहा है, एक लाख रुपए डाल रहा है, वन लाख रुपीज डाल रहा है इसके अंदर, और इसी को हम क्या बोलते हैं, कैपिटल। ओके, और कैपिटल जो होती है बिजनेस के लिए क्या होती है, लायबिलिटी होती है, ठीक है। अब यहां से आपके रूल्स आ जाएंगे, पर्सनल रूल भी आपको याद होना चाहिए, आपको रियल रूल भी याद होना चाहिए, आपको नॉमिनल रूल भी याद होना चाहिए, तभी आप जर्नल एंट्री कर पाएंगे। पर्सनल रूल आपको पता ही है क्या कहता था, डेबिट, मैं शॉर्ट में लिख देता हूं, what personal rule, sorry, debit the receiver, ठीक है, and credit the giver, credit the giver. Okay, एक और रूल था हमारा फिर पर्सनल रूल के बाद में, आ, रियल, रियल रूल क्या बोल, बोलता था, या रियल रूल या रियल अकाउंट बता सकते हैं आप इसको। आपको याद है मैंने लास्ट लेक्चर के अंदर बताया था, अगर ये रूल्स याद नहीं है तो accounting नहीं सीख पाओगे, जर्नल एंट्री नहीं कर पाओगे। What is comes in debit, what goes out credit.
जो कम्स इन है उसको डेबिट कर दो, जो गोज आउट है उसको क्रेडिट कर दो। और लास्ट है हमारा सबसे फेवरेट नॉमिनल, फेवरेट, ठीक है, नॉमिनल रूल या नॉमिनल अकाउंट। ये बोलता है जितने भी एक्सपेंस है, ऑल बिजनेस एक्सपेंस, हाँ, इस पर्सन के एक्सपेंस नहीं लेने, याद रखना हमेशा। All expenses and losses are debit, all income and profit are credit. ये रूल लिखने ही पड़ेंगे, इसके बिना मैं आपको accounting सिखा नहीं सकता, जर्नल एंट्री तो सिखा ही नहीं सकता, ठीक है। तो ये रूल्स है। अब हम इसकी जर्नल एंट्री बनाते हैं इस इन रूल्स की हेल्प से। मैंने मॉडर्न रूल और बताए थे, लेकिन वो मैं यहाँ पर ठीक है अपन अप्लाई करेंगे, लेकिन अभी ज़्यादा करेंगे तो मिक्सचर हो जाएगा। अब यहाँ देखिए, business started with cash rupees one lakh. अब बिजनेस स्टार्ट कौन कर रहा है, ये कर रहा है, मान लेते हैं मिस्टर राजू, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं mister Raju business started with cash rupees one lakh. Raju business start कर रहा है एक लाख रुपए में, ओके। आप अकाउंटेंट हैं मिस्टर राजू के नहीं, उसके बिजनेस के, आप बिजनेस के अकाउंटेंट हैं, तो ये चीज आप ध्यान रखिए, आप बिजनेस के अकाउंटेंट हैं, ओके। आप इसकी accounting करेंगे बिजनेस की। अब आप सबसे पहले यहां देखिए इस ट्रांजैक्शन में कोई पर्सन है, क्योंकि पर्सन होगा तो ही पर्सनल रूल लगेगा, अदरवाइज पर्सनल रूल नहीं लगेगा। इस ट्रांजैक्शन में पर्सन है, कौन है, राजू। अब आप देखिए राजू जो है, इस लाइन को पढ़ के देखिए, राजू जो है वो रिसीवर है या गिवर है। Mister Raju started business with cash rupees one lakh, तो एक लाख रुपए जो है वो मिस्टर राजू को मिल रहे हैं, यानी कि एक लाख रुपए रिसीव करने वाला है, या राजू एक लाख रुपए हमें, हमें मतलब बिजनेस को देने वाला है, यानी कि बिजनेस का गिवर है। तो अगर एक लाख रुपए के ट्रांजैक्शन की बात करूं तो यहां पर मिस्टर राजू को एक लाख रुपए मिल नहीं रहे हैं, मिस्टर राजू हमें यानी कि बिजनेस को एक लाख रुपए दे रहा है। तो मिस्टर राजू रिसीवर नहीं है, मिस्टर राजू गिवर है, एक लाख रुपए देने वाला है। और इस रूल को आप देखिए, debit the receiver credit the giver, यानी कि मिस्टर राजू को क्या करना है, क्रेडिट करना है। क्यों? पर्सनल रूल के हिसाब से मिस्टर राजू गिवर है और गिवर को हम क्या करते हैं, क्रेडिट, ओके। फिर यहां देखिए और कोई पर्सन, और पर्सन तो है नहीं, और कोई आ, इसमें एक प्रोडक्ट जो कमोडिटी, जो रियल रूल लगे जिसपे कोई चीज आ रही हो जा रही हो, हाँ कैश है ना, कैश एक कमोडिटी होती है, पैसा जो होता है कमोडिटी होता है ना, रुपए। ये देखो ये रहा एक प्रोडक्ट ही है ना, इसको हाथ लगा सकते हैं, देखो ये रहा, ये दस रुपए का नोट है मेरे पास, गरीब आदमी है, दस रुपये रखते हैं, ठीक है। तो ये मिस्टर राजू जो है वो एक लाख रुपए दे रहा है हमें, एक लाख रुपए एक प्रोडक्ट ही मान लो आप एक, और ये बिजनेस के अंदर क्या हो रहा है, कम्स इन है गोज आउट है, एक लाख रुपए तो आ रहे हैं, बिल्कुल बिजनेस में आ रहे हैं, कम्स इन, अपने आप को बिजनेस मान के ही सारे रूल्स लगाने हैं। कम्स इन, अच्छा एक लाख रुपए कम्स इन है, रियल रूल लगेगा। कम्स इन है तो क्या कर देंगे, डेबिट। तो इस ट्रांजैक्शन में दो चीजें हुई, एक चीज डेबिट, एक चीज क्रेडिट। डेबिट कौन हुआ? कैश, और क्रेडिट कौन हुआ? मिस्टर राजू। और कोई भी ट्रांजैक्शन करो, हम डबल accounting सिस्टम कर रहे हैं, कोई भी ट्रांजैक्शन में दो पक्ष जो है, दो पार्टीज जो है वो प्रभावित होगी, एक डेबिट और एक क्रेडिट, एक लेनदार एक देनदार, कुछ इस तरीके से आप समझ सकते हो। तो हर ट्रांजैक्शन में एक चीज डेबिट होगी तो एक क्रेडिट होगी ही होगी। और अब इसको लिखते कैसे हैं वो बताता हूं। देखो इसको कुछ इस तरीके से लिखते हैं। सबसे पहले डेबिट वाला चीज लिखना है। डेबिट कौन है? कैश। तो यहां लिखेंगे कैश अकाउंट और उसके आगे क्या लिखेंगे? डेबिट। कितना? एक लाख रुपए। इसके आगे लिख दो वन लाख रुपीज। ओके। फिर, फिर मिस्टर राजू को क्रेडिट करना है, तो मिस्टर राजू को ऐसे क्रेडिट नहीं करना है, राजूज अकाउंट क्रेडिट, यहां एक लाख रुपए थोड़ा दूर, डेबिट से थोड़ा दूर लिखना है। अभी मैं आपको जनरल का फॉर्मेट बना के बताऊंगा, तो ऐसे नहीं लिखना है। वैसे ऐसे लिखते तो सही था, लेकिन जो धीरे धीरे जो accounting हमारी सुधरी और लुकास पेसियोली ने 1494 के अंदर बताया था, उसके बाद धीरे धीरे बहुत इंप्रूवमेंट हुए और उसके बाद बोला ऐसे है ना अच्छा नहीं लगता है, ऐसे बहुत सारे ट्रांजैक्शन होंगे जिसमें डेबिट क्रेडिट, आंखों पे जोर पड़ेगा कि डेबिट कौन सा और क्रेडिट कौन सा है, क्योंकि यहां से देखने से पता नहीं लगता है। कैश अकाउंट अभी आपको पता लगेगा क्या है, नहीं। राजू अकाउंट पता लग रहा है, नहीं। यहां देखना पड़ेगा कि डेबिट क्रेडिट डेबिट क्रेडिट, तो बहुत कंफ्यूजन होता है। तो इन्होंने क्या किया, प्रेजेंटेशन के लिए मिस्टर राजू को ऐसे क्रेडिट ना लिख के इन्होंने बोला जो क्रेडिट है ना उसके आगे ऐसे लगा दो to, to Raju's capital account. Capital क्यों, वो मैं आपको बताऊंगा अभी। टू राजूज कैपिटल अकाउंट। तो क्रेडिट को हमेशा ऐसे लिखना है और डेबिट को हमेशा ऐसे लिखना है। इससे आराम से हजारों एंट्रियां होगी ना तो भी दूर से पता चल जाएगा, अच्छा टू मतलब क्रेडिट, एक सेकंड में पकड़ लेंगे। और डेबिट वाला ऊपर है, डेबिट हमेशा पहले लिखना है और टू जो राजू या कोई भी क्रेडिट होगा उसको बाद में लिखना है। तो इस तरीके से ये जनरल एंट्री होती है। अब आया है राजू के साथ कैपिटल क्यों आया, क्योंकि मॉडर्न रूल जो है वो बोलता है कि कैपिटल जो होती है एक लायबिलिटी होती है और लायबिलिटी को हमेशा क्रेडिट करना पड़ता है। कुछ लोग राजू ना लिख के सिर्फ कैपिटल भी लिखते हैं, क्योंकि कैपिटल का मतलब एक तरीके से ऑनर ही हुआ कि ऑनर ही तो लगाएगा, स्वामी लगाएगा बिजनेस में पैसा, कैपिटल जो पैसा लगाते हैं उसको कैपिटल ही बोलते हैं। ओके ठीक है, अब आइए थोड़ा सा और समझते हैं और एक एंट्री भी कराता हूं और उसके बाद में मैं आपको एक जनरल का फॉर्मेट बताता हूं। देखो अब ये रूल तो आपको याद ही होंगे। फॉर एग्जाम्पल के लिए हम यहां पर एक एंट्री लेते हैं, आपको दिख तो रही होगी, थोड़ा सा ऊपर लिखता हूं मैं, आई होप आपको अच्छे से दिखेगी। एंट्री नंबर सेकंड है हमारी। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं यहां लिख देता हूं परचेज्ड लैपटॉप, लैपटॉप खरीदा हमारे बिजनेस ने रुपीज थर्टी फाइव थाउजेंड, पैंतीस हजार रुपए में एक लैपटॉप खरीदा। ओके, अब लैपटॉप जो पैंतीस हजार रुपए में खरीदा, अब इसमें देखिए कोई पर्सन है, इसमें कोई भी पर्सन दिख रहा है, कोई व्यक्ति का नाम दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। तो जब पर्सन नहीं है तो पर्सनल रूल नहीं लगेगा, पर्सन नहीं है तो पर्सनल रूल नहीं लगेगा। ओके ठीक है, नहीं लगाएंगे। फिर देखिए कोई प्रोडक्ट है इसके अंदर, कोई कमोडिटी है, कोई वस्तु है? हाँ है ना, दो है, एक नहीं। एक तो है लैपटॉप, हाँ, और एक है पैंतीस हजार रुपए, ये भी मैंने बोला था कैश भी प्रोडक्ट ही होता है। तो दोनों पे कौन सा लगेगा? रियल रूल लगेगा। हाँ, लैपटॉप, अगर हम, हमारा बिजनेस है और हम लैपटॉप परचेज कर रहे हैं तो लैपटॉप बिजनेस में हम खरीदेंगे तो कम्स इन होगा या गोज आउट होगा? देखो what comes in debit, goes out तो क्रेडिट। अगर लैपटॉप आप परचेज करोगे, आप मार्केट में जाके एक चिप्स का पैकेट ले लो जाके, अभी जाके, अभी जाओ और फिर देखना चिप्स कम्स इन है या गोज आउट है, कम्स इन है और फिर इधर भी कम्स इन है, ठीक है। सो अगर लैपटॉप परचेज करेंगे तो बिल्कुल खुशी का मामला है, घर पे लैपटॉप आएगा तो व्हाट कम्स इन डेबिट, तो लैपटॉप कम्स इन है तो डेबिट, रियल रूल लग गया। और कैश, चिप्स का पैकेट लेके आओगे तो कैश ऐसा होगा क्या, दुकान पे गए भैया लाओ चिप्स का पैकेट, वो भी कम्स इन, और उसके बाद पैसा भी बोला दस रुपए और निकाल, वो दुकानदार एक लगाएगा, पागल है क्या, बोलेगा कि नहीं बोलेगा? क्यों बोलेगा? आ, ऐसा थोड़ी होता है कि हम चिप्स का पैकेट भी ले लेंगे और उसके बाद बोलेंगे दस रुपए निकाल, कुछ खरीदेंगे तो पैसा तो जाएगा, बिल्कुल सिंपल है। तो इसका मतलब लैपटॉप खरीदा है तो पैंतीस हजार रुपए तो जाएंगे, और व्हाट गोज आउट उसको क्या करना है, क्रेडिट। अगर कोई चीज जाती है तो उसको क्या करना है, क्रेडिट। तो अब यहां पर एंट्री बनाओ एक बार, laptop account debit, laptop account debit to, credit में मैंने बोला था टू कैश अकाउंट, ओके। और यहां लिख दो कितना रुपया है, पैंतीस हजार। अब बेटा होता क्या है, इस एंट्री को ऐसे ही नहीं करते, कोई भी जर्नल एंट्री हो, चाहे एक एंट्री हो चाहे दस एंट्री हो, कितनी भी जर्नल एंट्री आप करोगे आप जर्नल के फॉर्मेट में करोगे। अब जर्नल का फॉर्मेट कैसे बनता है वो मैं आपको बना के बताता हूं। देखो सबसे पहले आता है डेट का कॉलम, ओके, ये जर्नल का फॉर्मेट बता रहा हूं, ठीक है, ऊपर वाला मैं हटा रहा हूं, ट्रांजैक्शन हटा देता हूं एक बार, ठीक है, ओके। हाँ, तो जर्नल का फॉर्मेट कुछ इस तरीके से बनता है। ये सबसे पहले डेट का कॉलम हो गया, फिर आपके पास में एक आएगा पर्टिकुलर, ये पर्टिकुलर का कॉलम, ये एलएफ का कॉलम, जो लेजर मैंने बोला ना जर्नल एंट्री के बाद लेजर करेंगे वहां काम आएगा, एक डेबिट का और एक क्रेडिट का। तो इस तरीके से आपका ये फॉर्मेट होता है, इस फॉर्मेट के अंदर जर्नल एंट्रीज की जाती है। तो सबसे पहले यहां आता है डेट, फॉर एग्जाम्पल के लिए डेट है दो, या आज क्या डेट है, उन्नीस जुलाई है, उन्नीस जुलाई कर दो, चलो उन्नीस जुलाई, आज के दिन ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूं मैं, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। यहां आ जाएगा पर्टिकुलर, ये एलएफ है, ये डेबिट है एंड ये क्रेडिट है। और ये जो टेबल बनाई है इसको क्या बोलते हैं? टेबल नहीं बोलते सबसे पहले तो इसको ध्यान रखना, इसको बोलते हैं जर्नल। ओके, अच्छा, और उसके बाद यहां लिखी जाती है नरेशन। नरेशन कैसे? नरेशन मतलब ये क्या है, ये किस चीज का ट्रांजैक्शन है। तो कुछ लोग इसके आगे बीइंग लगाते हैं और फिर लिख देते हैं परचेज्ड लैपटॉप रुपीज 35,000, और उसके बाद में ये ट्रांजैक्शन जो है इस तरीके से बंद किया जाता है। देखो मैं आपको बताता हूं, ये अब रूल्स हटा रहा हूं, आपको वैसे भी याद ही है, ठीक है। और यहां पर इसको थोड़ा सा आगे करते हैं, और भी एंट्री आएगी ना, एक एंट्री थोड़ी है। और फिर उसके बाद में ये ट्रांजैक्शन करने के बाद में पर्टिकुलर वाले आइटम में ऐसे, पर्टिकुलर वाला जो कॉलम है उसमें ऐसे लाइन आएगी बस। तो इस फॉर्मेट को जर्नल बोलते हैं। ये डेट आ गई, पर्टिकुलर के कॉलम में एंट्री आएगी, डेबिट और क्रेडिट आएगा। यहाँ डेबिट में डेबिट का अमाउंट, क्रेडिट में क्रेडिट का अमाउंट, उसके नीचे नरेशन आती है, फिर ऐसे लाइन बंद होती है। ये एक एंट्री होगी। फॉर एग्जाम्पल के लिए 19 जुलाई को एक और एंट्री करी और हमने लैपटॉप के बाद में एक परचेज और चीज कर ली, हमने जो है मोबाइल परचेज कर लिया है। तो मोबाइल कम्स इन, तो mobile account debit, mobile account debit, पैसा जाएगा goes out to cash account. कितने में खरीदा? 15,000 में खरीदा मोबाइल। और नरेशन में क्या लिखेंगे? मोबाइल परचेज्ड रुपीज 15,000। हाँ, इसके आगे बीइंग लगा सकते हो आप चाहो तो, फिर पर्टिकुलर में ऐसे लाइन, ऐसे करके फिर अगली एंट्री, फिर अगली एंट्री, ऐसे journal entry होती है। सो, आज के लेक्चर में हमने journal entries का फॉर्मेट, जर्नल का फॉर्मेट क्या होता है वो देखा, और एंट्रीज कैसे की जाती है, डेबिट कैसे करते हैं, क्रेडिट कैसे करते हैं, नरेशन क्या होता है, और जर्नल के फॉर्मेट में कौन-कौन से कॉलम्स होते हैं वो सीखा। और इसके अलावा हमने रूल्स कैसे एप्लीकेबल होते हैं वो सीखा। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इसकी थोड़ी और प्रैक्टिस करेंगे और धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे। अगर आपको इन वीडियो से हेल्प मिल रही है और आप चाहते हो मैं और कंटिन्यू वीडियो बनाऊं तो सबसे पहले लाइक करो और उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट शेयर करो। किसके साथ? अपने फ्रेंड्स के साथ जो अकाउंटेंसी, Financial Accounting पढ़ना चाहते हैं, ताकि मैं आपकी हेल्प करूं, आप उसकी हेल्प करो, वो और किसी और की हेल्प करेगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.